नमस्ते दोस्तों, भारतीय सिनेमा जगत में काफी कुछ हो रहा है। क्वीन कंगना ने अभिनेता का काम छोड़कर नेता का काम पकड़ लिया है। Randeep Hooda की सावरकर उतना ही चल पाई जितना उसे चलना था। उसके साथ रिलीज हुई Madgaon express ने दर्शकों को खूब इंप्रेस किया और Bade miyan chote miyan का ट्रेलर आ गया है, यूट्यूब पर ट्रेंड हो रहा है। सबसे पहले क्वीन कंगना से शुरू करते हैं। उन्हें 2014 के बाद आज़ादी मिली और उन्होंने तपस्या शुरू की। 10 साल की कठिन तपस्या के बाद उन्हें हिमाचल प्रदेश की मंडी सीट से लोकसभा टिकट का वरदान प्राप्त हुआ। यानी अब सिनेबाज लोग चैन की सांस ले सकते हैं। वो कुछ दिन तेजस और धाकड़ जैसी फिल्में नहीं बनाएंगी। उनके पॉलिटिक्स में ऑफिशियली आते ही पंगे भी शुरू हो गए, बयानबाजी शुरू हो गई, उनके पुराने ट्वीट्स खोद कर निकाले जाने लगे। ये नुकसान उन्हें इलॉन मस्क की वजह से हुआ है। आप शायद भूल रहे हो, कंगना का Twitter अकाउंट डोनाल्ड ट्रंप के Twitter अकाउंट की तरह सस्पेंड कर दिया गया था, लेकिन एलॉन मस्क ने Twitter खरीदा तो पुराने सस्पेंडेड अकाउंट वापस आ गए। यही नुकसान हो गया। अब कंगना की पुरानी गालियां, सॉरी गलतियां Twitter पर तैर रही हैं, लेकिन अगेन सिनेमा जगत को थोड़ी सांस लेने की फुर्सत मिलेगी क्योंकि कंगना का करियर शिफ्ट हो गया है अभी। दूसरी खबर है कि Bade miyan chote miyan का ट्रेलर आ चुका है, यूट्यूब पर ट्रेंड हो रहा है। ट्रेलर की अच्छी बात यह है कि वो बोरिंग नहीं है और अगर फिल्म भी ऐसी ही निकल जाए तो भाई साहब मजा ही आ जाएगा। पठान और जवान के नए कीर्तिमान बनाने लायक मारकुटाई दिख रही है इसमें। देशभक्ति वाले डायलॉग्स भी हैं,
हिंदुस्तान है हम।
लेकिन देशभक्ति वाली फिल्में अभी बहुत कुछ अच्छा कर नहीं रही अगर उनमें एंटरटेनमेंट ना हो या कम हो। दूसरी एक और चीज समझ नहीं आती कि फिल्म इतनी धांसू और टॉपम टॉप बना रहे हैं, उसके एक एक सीन पर लाखों करोड़ रुपए खर्च कर रहे हैं, तो फिल्म के टाइटल पर खर्चा क्यों नहीं कर रहे भाई साहब? Bade miyan chote miyan नाम से एक फिल्म पहले ही आ चुकी है और लोगों को अभी तक पसंद है। अगर ये वाली फिल्म लोगों को पसंद नहीं आई तो Bade miyan chote miyan का नाम ही डूब जाएगा। ये कोई पुरानी वाली फिल्म का सीक्वल तो है नहीं, ना उसका स्पिन ऑफ है, तो वही नाम रखने की क्या जरूरत थी? अक्षय कुमार की फिल्मों में मेकर सच में नामों को लेकर कम से कम क्रिएटिव और कंजूस हैं। उनकी एक फिल्म आई थी हे बेबी, फिर आ गई बेबी, इस बार जब बेबी आ जाए तो सर्किल पूरा हो जाएगा। नाम कुछ भी हो, ट्रेलर दमदार है और इस फिल्म का चलना बहुत जरूरी है। इसमें जो भी लोग हैं उन सब के लिए प्रोडक्शन कंपनी पूजा एंटरटेनमेंट और टाइगर श्रॉफ के लिए बहुत जरूरी है, क्योंकि इनकी जोड़ी की पिछली कथित साइंस फिक्शन फिल्म गणपत बुरी तरह पिटी थी। अक्षय कुमार के लिए भी जरूरी है क्योंकि वो काफी समय से एक हिट का वेट कर रहे हैं, वैसे ही जैसे कंगना रनाउत एक टिकट का कर रही थी। Bade miyan chote miyan में स्टार कास्ट तगड़ी है। विलन पृथ्वीराज सुकुमारन का लुक अभी तक रिवील नहीं किया गया है, ना ही कहानी का सस्पेंस अभी तक टूटा है। हालांकि सस्पेंस वाली बात पर विद्वानों में मतभेद है। ट्रेलर में ही दिख रहा है कि 16 दिसंबर फिल्म के जैसा कोई टेरर अटैक ही है, एलियन अटैक नहीं है। टेरर अटैक में भी जितना खेल हम लोग पहले देख चुके हैं, इससे ज्यादा इसमें क्या अलग होगा, बस वही देखना है। एक और फिल्म आई थी पिछले दिनों, स्वतंत्र वीर Savarkar Randeep Hooda का एक महत्वाकांक्षी प्रोजेक्ट था। उन्होंने इसमें बहुत पैसा लगाया, बहुत मेहनत लगाई और बहुत सारे व्हाट्सएप मैसेजेस कंपाइल किए पीआर के दौरान, प्रचार के दौरान कहानियां सुनाने के लिए। लेकिन फिल्म ने कुछ खास कमाल नहीं दिखाया। उसके लिए मैं भी माफी मांगता हूं हाथ जोड़ के, और देश की जनता को भी माफी मांगनी चाहिए। अब लास्ट में दो एक्टर टर्न्ड डायरेक्टर्स की कहानी सुन लो। Madgaon एक्सप्रेस लिखने और डायरेक्ट करने वाले कुणाल खेमू ने अपनी पहली फिल्म से ही मन मोह लिया भाई साहब। प्रोडक्शन हाउसेस को चाहिए कि वो इस आदमी पर पैसा लगाएं और मौका दें। इसके पास कॉमेडी का जखीरा है, अच्छा विजन है। और मेरा वीडियो शेयर कर कुणाल खेमू तक पहुंचा दो ताकि उसकी अगली फिल्म में मेरा एक रोल पक्का हो जाए। Madgaon एक्सप्रेस ने वाकई इंप्रेस किया है और लोगों की कॉमेडी की प्यास बुझाई है। दूसरे एक्टर से डायरेक्टर बने Dev Patel हैं, हॉलीवुड में उनकी तूती चल रही है, जिनकी मंकी मैन 5 अप्रैल को सिनेमा घरों में रिलीज हो रही है। इस फिल्म का जबरदस्त हल्ला मचा हुआ है। कुछ लोग ये भी अफवाह फैला रहे हैं कि भारत में जो सोशल पॉलिटिकल करप्शन मचा हुआ है इस समय, इस फिल्म की कहानी में वो भर भर के उड़ेला गया है, तो कहीं अपने यहाँ बैन न हो जाए, बायकॉट न हो जाए, इसका खतरा है। जो होगा देखा जाएगा। फिलहाल तो Dev Patel की फिल्म मंकी मैन का ट्रेलर बहुत सही लगा, कन्विंसिंग लगा। बस फिल्म देखने को मिल जाए किसी तरह से, अगर थिएटर में देखने को मिल गई तब तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो फिर ओटीटी का वेट करेंगे, कर लिया जाएगा। और मान लो ओटीटी पर भी नहीं आई तो क्या करेंगे फिर? उसके लिए भाई हमारे पास जुगाड़ है, यूपी वाले हैं हम, किसी चीज़ में पीछे नहीं रहते, ये समझ लेना। आपको हमारी ये बकैती कैसी लगी, हमारी रिपोर्ताज कैसी लगी, हमको नीचे कमेंट लिख के बताइएगा जरूर। हम पढ़ेंगे और लाइक करेंगे, लव रिएक्ट करेंगे और जरूरी लगा जवाब भी देंगे। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, Facebook पर, इंस्टा पर और एक्स पर फॉलो कर लो। अभी चलते हैं, लौट के मिलते हैं। नमस्ते।